केवल तीन दिन में अदरक में दो बूंद डालकर लगाओ, दस गुना तेजी से भयंकर लंबे घने बाल होंगे, वो भी इतने कम समय में। सबसे खास बात है इसे बनाना कैसे है। जी हाँ दोस्तों, लगाने का तरीका तो आगे हम आपको वीडियो में बताएंगे ही, लेकिन उससे पहले जान लेते हैं कि इसे बनाना कैसे है, क्योंकि इसे 99% लोग जानते ही नहीं हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है Roganusar में एक बहुत ही खास और बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ। दोस्तों, इस नुस्खे को बनाने के लिए सबसे पहले हमने यहाँ पर ले लिया है लौंग। जी हाँ दोस्तों, ये वही लौंग है जिसका आप यूज करते हैं खाने में, चाय बनाने में। जी हाँ, अगर आप इसका यूज बालों पर करेंगे तो विश्वास मानिए बालों की लेंथ बहुत ही तेज बढ़ने वाली है। लेकिन इसके बारे में कम लोग ही जानते हैं। इसे बनाना कैसे है, इसे लगाना कैसे है, इसे आज हम आपको पूरी जानकारी देंगे ताकि आपके बालों की सारी समस्याएं खत्म हों और आपके बाल लंबे, घने और काले हों, और वो भी जल्द से जल्द। लौंग में बहुत सारे पोषक तत्व होते हैं, जैसे आयरन होता है, फास्फोरस, मैग्नीशियम, कैल्शियम। जी हाँ दोस्तों, जितना इसमें नाम बताया जाए उतना ही कम होगा। इसके अलावा इसमें एंटी माइक्रोबियल, एंटीवायरल गुण भी होता है जो हमारे शरीर में बहुत सारे लाभ पहुंचाता है। साथ ही साथ जब हम इसका यूज अपने बालों पर करते हैं तो बालों से जुड़ी सारी समस्याएं ही खत्म हो जाती हैं। बाल झड़ने की समस्या हो, बाल लंबे ना होने की समस्या हो, और अगर बाल आपके पतले हैं, घने नहीं हो रहे हैं, तो ऐसे में भी ये नुस्खा बहुत ही कारगर होने वाला है आपके लिए। दोस्तों, हमने यहाँ पे एक चम्मच लौंग को ले लिया है और इसे पहले तो हमें कूट लेना है अच्छे से। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, हमने इसे अब कूट लिया है। आपको बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करना है, थोड़ा सा इसे दरदरा ही रहने देना है ताकि इसके जो गुण हैं वो पूरी तरह से इसमें लॉक रहें अच्छे से और अच्छे से बाहर भी निकल सकें। तो इसे आपको मीडियम में ही कूट लेना है अच्छे से, आपको थोड़ा सा दरदरा पाउडर बना लेना है। अब इसे आपको एक कटोरी में पहले तो निकाल लेना है, कटोरी में आपको इसे रख लेना है। दोस्तों, जब आप इसका यूज अपने बालों पर करेंगे तो विश्वास मानिए पहले दिन से ही आपको बालों में फ़र्क दिखने लगेगा। आपको ज़रूर महसूस होगा कि आपके बालों में कुछ ना कुछ बदलाव हो रहा है। इसके सभी गुण आपके बालों के लिए कारगर हैं। नेक्स्ट आपको ले लेना है अदरक। जी हाँ दोस्तों, अदरक केवल आप चाय में नहीं बल्कि बालों पर यूज करिए। जैसे हम बता रहे हैं उसी तरह आप यूज करिए, आपके बालों की लेंथ बहुत ही अच्छी होगी। बालों पर अदरक लगाने से बाल स्वस्थ बनते हैं और हेयर फॉल्स की समस्या कम होती है। अदरक में जिंक और मैग्नीशियम होता है जो बालों को झड़ने से बचाते हैं और अदरक लगाने से बालों में होने वाले डैंड्रफ जैसी समस्या भी समाप्त होती है। और अगर डैंड्रफ कम होगा तो नॉर्मल सी बात है बालों की ग्रोथ भी अच्छी होगी। हमने यहाँ पे यूज करना है कम से कम दो इंच लंबे टुकड़े को, अदरक के टुकड़े को आपको ले लेना है इस नुस्खे को बनाने के लिए। लंबे बाल रखना सभी महिलाओं को पसंद होता है, लेकिन आजकल की स्ट्रेस भरी लाइफ, प्रदूषण और धूल मिट्टी के कारण लोगों के बालों से जुड़ी समस्याएं बहुत ज़्यादा होने लगी हैं और इन समस्याओं से बचने के लिए बहुत से लोग हेयर केयर प्रोडक्ट का यूज कर लेते हैं जो केमिकल से युक्त होते हैं, तो ऐसे में उनके स्कैल्प पर नुकसान पहुंच जाता है, बालों पर नुकसान पहुंच जाता है और उन्हें समझ में नहीं आता है कि उनके बाल झड़ क्यों रहे हैं, झड़ना क्यों नहीं बंद हो रहे हैं और बालों की ग्रोथ क्यों नहीं हो रही है। तो ऐसे में अगर आप घरेलू नुस्खे का यूज करते हैं, अपने बालों पर ऐसे एक नुस्खे का यूज करेंगे तो आपके बालों की ग्रोथ बहुत ही अच्छी होने वाली है। बालों से जुड़ी सारी समस्याएं खत्म हो जाएंगी और वो भी बहुत ही आसानी से। बहुत से लोग अक्सर परेशान रहते हैं क्योंकि उनके बालों की ग्रोथ जल्दी नहीं होती, लेकिन बालों पर अगर आप अदरक यूज करेंगे इस तरीके से तो आपके स्कैल्प में ब्लड फ्लो बढ़ेगा, क्योंकि अदरक में जो चीज़ें होती हैं वो आसानी से आपके बालों की ग्रोथ को बढ़ाएंगी। इसे आपको छील लेने के बाद, साफ कर लेने के बाद अच्छे से, उसके बाद आपको इसे कूटना है। हमने यहाँ पे इसका पेस्ट बना लिया है दोस्तों। पेस्ट बनाकर आपको इसका यूज करना है। पहले तो आप पेस्ट बना लीजिए, फिर उसके बाद लौंग जो हमने कूट कर रखा था उसमें आपको जितना भी आपने अदरक कूटा रखा है उसे आपको इसमें मिला लेना है। अच्छे से आप मिला लीजिए। दोनों के जो गुण हैं, जो पोषक तत्व हैं आपके बालों के लिए बहुत ही कारगर होने वाले हैं जब आप अपने बालों पे इस तरह से इसका यूज करेंगे तो। नेक्स्ट आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, केवल इसमें आपको ऐड करना है पानी। जी हाँ, एक गिलास पानी को अदरक और लौंग के इस पेस्ट में आपको मिला लेना है। एक गिलास पानी को मिलाकर इसको थोड़ा सा आप चला दीजिए ताकि इसमें जो भी न्यूट्रिएंट्स है वो आसानी से निकल सके। दोस्तों बालों के लिए अमृत से कम नहीं होगा ये। अगर आप जल्दी से बालों को लंबा और घना करना चाहते हैं तो बहुत ही तेज़ी से बालों की लंबाई को बढ़ाएगा। दोस्तों अब आपको इसे एक बर्तन में रख लेना है जिससे आगे की प्रक्रिया हम कर सकें। दोस्तों आपको इसे एक बर्तन में पहले तो डाल लेना है, जो इसमें गुड़ है उसे आपको निकालना है ताकि आप अपने बालों पर उसका यूज कर सकें। इसके लिए बहुत ही आसान तरीका है। अब आपको इसे केवल गैस पे रख देना है। गैस पे आपको हाई फ्लेम पे रखना है और इसे थोड़ा सा चम्मच से चलाते रहें। चार से पाँच मिनट तक आप पहले तो इसे अच्छे से उबाल लें। खूब अच्छे से चार से पाँच मिनट तक आपको इसे उबाल लेना है। अब आपको इसे रख देना है कुछ देर के लिए ठंडा होने के लिए। आपको ध्यान रखना है इसे पूरी तरह से ठंडा नहीं होने देना है, थोड़ा सा गुनगुना रहे तभी आपको इसको यूज करना है। अब आप एक कटोरी में चाय छन्नी लगा लीजिए, फिर आपको इसे अच्छे से पहले तो छान लेना है। जो भी इसमें न्यूट्रिएंट्स है सभी इस पानी में आ चुके हैं। जी हाँ, आप पानी का कलर भी देख सकते हैं कि इसका कलर कितना डार्क हो गया है। आपके बालों की लेंथ के लिए, बालों की लंबाई के लिए, बालों को तेज़ी से लंबा घना करने के लिए, साथ ही साथ आपके बालों को डार्क रंग देने के लिए बहुत ही कारगर होने वाला है ये नुस्खा। इसे लगाना कैसे है अपने बालों पर इसे भी हम जान लेते हैं। लेकिन अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकॉन जरूर दबाएं और इस वीडियो से अगर आपको थोड़ी सी भी जानकारी मिले तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों लगाना बहुत ही आसान है इस नुस्खे को। सुबह में जब आप अपने बालों को धुलने जाएं तो अपने बालों में गीले कर लें पहले अपने बालों को, सबसे पहले अपने बालों को गीला कर लें, फिर अपने बालों में इसे लगाकर कम से कम दो से तीन मिनट तक अपने बालों में लगा रहने दें। पाँच मिनट भी आप लगा रहने देंगे तब भी कोई बात नहीं है। फिर अपने बालों को अच्छे से शैम्पू से वॉश कर लें। सप्ताह में तीन बार इस नुस्खे का यूज करिए। बहुत ही आसान तरीका है अपने बालों को लंबा और घना करने के लिए। और तेज़ी से बालों को बढ़ाना चाहते हैं तो कुछ हेयर प्रोडक्ट आप यूज कर सकते हैं जो आयुर्वेदिक हो, जिनके लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं। हमने छांट के खास आपके लिए रखे हैं और इसे आप आसानी से किफ़ायती रेट पे परचेज भी कर सकते हैं।